नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं 20 महत्वपूर्ण सामान्य ज्यान प्रश्न और उत्तर जो सभी प्रतियोगी परीक्षा, सरकारी, नौक्री और साक्षातकारों के लिए महत्वपूर्ण है इस वीडियो के माध्यम से हम आपको 20 महत्वपूर्ण की संख्या प्रदान करेंगे जिनके उत्तर आप आसानी से याद कर सकते हैं और इससे आपकी परीक्षा त्यारी को विशेश बढ़ावा मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं आपका पहला सवाल है मनुश्य के कौन से अंध में सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया पाए जाते हैं आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन आपका दूसरा सवाल है ऐसा कौन सा पल है जिसे खाने से खून तेजी से बढ़ता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन आपका तीसरा सवाल है मनुश्य का फेफड़ा एक दिन में लगभग कितने लीटा हवा फिल्टर करता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन आपका चोथा सवाल है ऐसा कौन सा देश है जहां पर रेश्टरा में टिप देना अपमान माना जाता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन आपका पांचवा सवाल है कौन से देश के चच में गतार लेना या चीमना कानूनन अपराद माना जाता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन आपका चछठा सवाल है ऐसा कौन सा प्राणी है जो अपने आसुओं के लिए प्रसिद है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन आपका सात्वा सवाल है लंबे समय तक उप्वास रखने पर शरीर का कौन सा अंच सबसे अधिक प्रभावित होता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन आपका आठवा सवाल है क्या खाने से इंसान का दिमाग हमेशा स्वस्त रहता है आपका ओप्षन है इसका सही जवाब है ओप्षन D. काजू आपका नौवा सवाल है ज्यादा आलू खाने से कौन सी दिमारी होती है आपका ओप्षन है A. कब्ज B. गुखार C. जुको D. शुगर इसका सही जवाब है ओप्षन D. शुगर आपका दस्वा सवाल है ऐसा कौन सा देश है जहां केवन लड़कियां ही शराब पी सकती है आपका ओप्षन है A. जापान B. पेरू C. केनिया D. कोरिया इसका सही जवाब है ओप्षन B. पेरू आपका ग्यारहवा सवाल है ठंडी बियर शरीर की कौन से आंद को खराब करती है आपका ओप्षन है A. केडमी B. फिफडा C. लीवा D. आंद इसका सही जवाब है ओप्षन C. लीवा आपका बारहवा सवाल है मनुश्य के शरीर में सबसे ज़्यादा चर्वी वाला आंद कौन सा है आपका ओप्षन है A. नाक B. कमर C. जानद D. दिमाद इसका सही जवाब है ओप्षन D. दिमाद आपका तेरहवा सवाल है भारत के अलावा कौन से देश में गाई की पूजा की जाती है आपका ओप्षन है A. श्री लंका B. जापन C. नेपल D. इंडोनेशिया इसका सही जवाब है ओप्षन C. नेपल आपका चौदावा सवाल है हरा मतर खाने से कौन से बिमारी ठीक हो जाती है आपका ओप्षन है A. कब्ज की B. दर्द की C. दिल की D. पत्री की इसका सही जवाब है ओप्षन C. दिल की आपका पंद्रहवा सवाल है कौन से जानवर का सिंग हीरे से भी ज़्यादा महेंगा होता है आपका ओप्षन है A. हाथी का B. बैल का C. ताले हेरन का D. सुनेहरी गाए का इसका सही जवाब है ओप्षन C. ताले हेरन का आपका सोलहवा सवाल है कौन सी ट्रेन भारत के बारा लाजियों से होकर गुजरती है आपका ओप्षन है A. शताबदी B. हिमालयन C. हिमसागर D. गंगा सागर इसका सही जवाब है ओप्षन C. हिमसागर आपका सत्रहवा सवाल है रिक्षों पर लगने वाला सबसे बड़ा फल कौन सा है आपका ओप्षन है A. तर्बूच B. कचहल C. केला D. नाशपाती इसका सही जवाब है ओप्षन B. कचहल आपका अथारहवा सवाल है मंच्छर के कातने से मनुश्य को कौन सी विमारी होती है आपका ओप्षन है A. रियेक्षन B. देंगू बुफार C. पिलिया D. टाइफाइड इसका सही जवाब है ओप्षन B. देंगू बुफार आपका उन्नीस्वा सवाल है निर्मा सर्फ पर बनी ये लड़की कौन है आपका ओप्षन है A. निलुपमा B. मधुबाला C. निर्मला D. माधुरी देख्षित इसका सही जवाब है ओप्षन A. निर्मला आपका बीस वाँ सवाल है एक अंडे को उबलने में दस मिनिट का समय लगता है तो दस अंडे को उबलने में कितना समय लगेगा आपका ओप्षन है A. सो मिनिट B. बीस मिनिट C. दस मिनिट D. पचास मिनिट इसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स पर लिखिए दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आप हमारी चैनल में नया हो तो चैनल को सबस्क्राइब करे मिलती है और एक नया वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद